दोस्तों, आपने सैकड़ों साल पुराने शवों की ममी तो देखी होगी, लेकिन क्या आप इस कटे हुए सर के बारे में जानते हैं जिसे बॉटल में रखा गया है और इसके पीछे की कहानी क्या है? पुर्तगाल की एक यूनिवर्सिटी में डियागो एल्विस नाम के एक शख्स का ये सर करीब 176 सालों से प्रिजर्व करके रखा गया है। आखिर कौन था ये डियागो एल्विस और क्यों इसके सर को 176 सालों से ऐसे संभाल कर रखा गया है? आइए जानते हैं उसके एक आम आदमी से serial killer तक बनने की कहानी। डियागो का जन्म स्पेन में 1810 में गैलासिया में हुआ था। वो काम की तलाश में पुर्तगाल की लिस्बन सिटी आया था। डियागो ने काफ़ी समय तक काम की तलाश और उसे काम मिल गया, लेकिन कुछ ही दिनों में डियागो को ये समझ आ गया कि पैसे बनाने के लिए क्राइम की ही दुनिया सबसे आसान दुनिया है। उसने सबसे पहले लूटपाट का रास्ता अपनाया, जिसमें वो ज़्यादातर किसानों को अपना शिकार बनाता था। इसके लिए डियागो ने लिस्बन में एक नदी पर बने पुल पर शाम के वक्त फसल बेचकर अपने गांव लौट रहे किसानों को लूटना चालू किया। जैसे ही कोई किसान अकेले निकलता तो डियागो उसे अपना निशाना बनाता। इतना ही नहीं, लूटने के बाद वो उनकी हत्या भी कर देता था और लाश नदी में फेंक देता था। उसने ऐसे कई दर्जन किसानों को मौत के घाट उतारा। जब पुलिस के पास गायब हो रहे किसानों की खबर पहुंची तो उन्हें लगा कि शायद आर्थिक तंगी के कारण किसान सुसाइड कर रहे हैं। हालांकि नदी से कुछ ऐसे शव भी बरामद हुए जिनमें किसी धारदार हथियार के लगने के निशान थे। इससे पुलिस को ये तो पता चल गया कि ये सुसाइड नहीं मर्डर है। पुलिस ने मर्डर रोकने के लिए उस पुल को ही बंद करवा दिया, लेकिन इस क्रिमिनल की वारदात यही नहीं रुकी और उसने फिर इतने मर्डर किए कि पुर्तगाल का वो सबसे बड़ा क्रिमिनल बन गया। कुछ दिनों बाद पुलिस को पता चला कि ये सारे मर्डर डियागो कर रहा है, लेकिन पुलिस को उसके लोकेशन का पता नहीं चल सका। इसी दौरान डियागो ने अपनी गैंग के साथ लिस्बन के एक डॉक्टर के घर में धावा बोला। लूट के बाद उसने डॉक्टर को भी बेरहमी से कत्ल कर दिया और फरार हो गया। पुलिस को तुरंत ही इस घटना की जानकारी मिल गई और इस तरह पुलिस को शक हो गया कि डियागो आसपास ही कहीं छुपा हुआ है। आखिरकार कुछ दिनों बाद ही डियागो पुलिस की गिरफ्त में आ गया और 1941 में उसे 70 से अधिक व्यक्तियों की क्रूर हत्या के आरोप में फांसी की सजा सुनाई गई। डियागो को जब फांसी दी गई तब पुर्तगाल में फ्रेनोलॉजी यानी मस्तिष्क विज्ञान एक पॉपुलर सब्जेक्ट था। फ्रेनोलॉजी यानी कि मस्तिष्क की उन कोशिकाओं की जांच करना जिनसे इंसान के व्यक्तित्व का पता लगाया जा सकता है, इसके लिए साइंटिस्ट को इंसानी सरों की तलाश हमेशा रहती थी। इसी के चलते पुर्तगाल के साइंटिस्ट ने कोर्ट से डियागो का सर लेने की अपील की। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।